तमस्कार मैं सोहन राज और आप देख रहें 24 इंडिया टीवी चलते हैं आज की कुछ खास ख़बरों की ओर बोरियो पर्खन के नवनिर्वाची जनपरतिनी दियों ने वीडियो पर उपेच्छा करने का लगाया आरोप जहां साइव अंजिला छेत्रे के बोरियो पर्खन अ में बुलाना चाहिए था वीडियो से हम लोग को इनवाइड नहीं किया तो फिर डेट कर दिया कि इस दिन आप लोग आई लिएगा जांब बैठक में पंचेत के सभी पंचेत समीति सद्द सेकंद सामिन हुए वहीं बैठक में उपस्तितू पर मुख केलास परसाद ने कहा रादनाव निर्वाजित जन्परत निदियों का समान पर खंड विकास परदिकारी नहीं कर रहे हैं उन्होंने का परखंड का रहे में ब्यापक रूब से बिचुलिया हवी है जिस पर अंकुस लगाना जरूरी है जान जरूरतमन लोगों को सरकार की ओर से चलाए जारे यह जनाओ का लाब मिल सके वहीं इसके साथ ही पासाव पारित किया गया जहां परखन में चलाए जा रहे मने रेगा इजनाओ के तहात उच्छे इस तरी जाच की जाए जिसमें पंचैज समीती सद्देश को भी मुखे रूप से सामिल किया जाए वहीं उन्होंने कहा जन्दपरत निद्यों की बात बोरिय परखन में नहीं सुनी जाएगी तो हम सभी पंचैज समीती सद्देश से जन्दपरत निद्यों बरिये परदिकारी से आगे शिकायत करेंगे जामो के पर उपसित पूर्वे पर मुखे मंडल मरांडी पंचैज समीती सद्देश नौसाद आलाम इर्शाद अंसारी अनिता देवी मांदबिल हाजदा नदलाल साहा सहीत अन्य पंचैज समीती सद्देश उपसित थे बोरियो से हमारे सयोगी असाद अजमल की आज है तो हम लोग नहीं मता पाई है जैसे पर मुख कह रहे थे कि परकण मुक्षाले में हम लोगों को चेंबर नहीं दिया जा रहा है पाइटने के लिए जनता की समस्या सुनने के लिए इसके आप जा कहेंगा तो हम लोगों ने फुल बुके के साथ एंट्री कराया है च हमेसा कुला हुआ है और उपर मुख कहाना था कि परकण मुक्षाले में बिचोलिया हा भी है इस पर आप क्या कहेंगे नहीं है सब कोई बाद नहीं है अगर उस तरह कोई सिकायत है प्राप्त होता है तो हम लोग करवाई करें है हमारे सांथ बने रहने के लिए धनवाद फ हुआ हुआ है